साथियों दीजी को मैं बर्सों से जानता हूँ यह वो दीजी नहीं है जिन्होंने वामपंद के अत्याचार के विरुदावाज उठाई थी दीजी पर अब उनका अपना भी बस नहीं है दीजी का रिमोट कंट्रोल अब कहीं और है इसलिए वो ऐसी बाते कर रही है जो बंगाल की मूल सोच के विरुद है जो बंगाल की परंपरा के विरुद है बंकी इंबाबू गुर्देव टगर स्वामी विवेखानन नेताजी जैसे महान सबूत जिसनोंने पूरे भारत को दिशाद काई उन्हें टीमसी की बाहरी सोचते कितना दुख होता होगा बाजिपा के लोगों को बहरी बोलने वालों से पूछिए और तेरा हिम्मत के साथ पूछिए जरा पूछो तो जिस कॉंग्रेस पार्टी का नाम ले रहे हो उस कॉंग्रेस पार्टी को जन्म किस ने दिया था सापना किस ने की थी क्या कॉंग्रेस पार्टी की सापना करने वाला बाहरीता का भीतरी था जिस लेप ने जिस बं मार्गियों ने इतने वर्से तक बंगाल पर राज किया जिनकी विचारदरा मार्श लेनिन मा उपरा धरीत है वो बाहरी है या भीतरी बंगाल की सत्ता में है ये भी तो उनका मुल गोत्र भी कॉंग्रेज है वो कॉंग्रेज से ही स्वार्थ के कारण निकले हुए लोग है जबकि भारतिये जनता पार्टी की स्थापना के मुल में ही बंगाली चिन्तन है बाजपा वो पार्टी है जिसकी स्थापना की प्रणा बंगाल के महान सपूत डॉक्तर शामा पसाद मुखर जी की है बाजपा वो पार्टी है जिसके विछारों में बंगाल की महक है बाजपा वो पार्टी है जिसके संस्कारों में बंगालों की सुवास है बंगाल की परंपरा की सुवास है बाजपा वो पार्टी है जिसके डिने में बंगाल का सुत्र है बाजपा वो पार्टी है जिस पर बंगाल का अधिकार है बाजपा वो पार्टी है जिस पर बंगाल का कर्ज है बाजपा ये कर्ज कभी चुका नहीं सकती लेकिन बंगाल की माटी का तिलक लगा कर उसे विकास की नई उचाई पर पहुंचाना चाहती है